Hello friends, welcome to studytricks. दोस्तों, अगर आप लोग UP B.Ed Entrance Exam 2022 को देने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होने वाली है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके बीएड के एंट्रेंस एग्जाम में कितने मार्क्स होना चाहिए जिससे आपको आसानी से government college मिल सकता है। तो अगर आप जनरल से हैं, ओबीसी से हैं, एससी से हैं, एसटी से हैं, तो आपको मैं सबके सब में मार्क्स बताऊंगा कि कितने मार्क्स आपके होना चाहिए ताकि आपको क्या होगा, government college आसानी से मिल जाएगा। फ्रेंड्स, ये 2021 का आप मेरी मार्कशीट को देख सकते हैं, ये मैंने खुद दिया था और मुझे government college मिला था। वो बात अलग है, मैंने एडमिशन नहीं लिया था। तो 2021 का एग्ज़ाम दे चुका हूँ, आपको अपने एक्सपीरियंस शेयर करूँगा। नेक्स्ट हम इसके टेस्ट पैटर्न की भी बात करेंगे, किस तरह का पैटर्न होता है। तो उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो अगर आपको एक चीज़ पता नहीं है तो आपको बता दूं कि दो दो पेपर होते हैं, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड। पेपर फर्स्ट में आप एक विषय चूज़ कर सकते हैं, इसमें से या तो हिंदी ले सकते हैं या इंग्लिश ले सकते हैं। तो आपको इसमें 50 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। हर क्वेश्चन 2 नंबर का होता है, तो आपको ये कितने नंबर का हो जाता है, 100 मार्क्स का हो जाता है। नेक्स्ट हमारा जनरल रीजनिंग, जनरल रीजनिंग के साथ साथ आपको बेसिक मैथ भी देखने को मिलता है। तो इसके 50 क्वेश्चन आते हैं 100 नंबर के, तो ये टोटल कितने नंबर का हो जाता है, 200 नंबर का। इसी तरीके से पेपर सेकंड होता है, तो पेपर सेकंड में जीके के 50 क्वेश्चन आते हैं और दूसरा सब्जेक्ट आपका ट्वेल्थ के अकॉर्डिंग चूज़ करना होता है। मैंने साइंस को चूज़ करा था और 50 क्वेश्चन उसके देखने को मिलते हैं। तो 100 नंबर के ये आते हैं, 100 नंबर के आपके ये हो जाएंगे, तो कितने हो जाएंगे, 200 नंबर। तो 200 नंबर, 200 नंबर के दोनों पेपर होते हैं। टोटल मिलाकर कुल मिलाकर 400 मार्क्स का पेपर दोनों होते हैं। और ये पेपर एक साथ नहीं होते, 2 घंटे का बीच में गैप मिलता है, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। पेपर की टाइमिंग की बात करते हैं तो हर एक पेपर कितने घंटे का होता है, 3 घंटे का होता है। फ्रेंड्स, मैंने ये वाला पेपर लगभग 1.5 घंटे में कंप्लीट कर लिया था और 1.5 घंटे मुझे मतलब बैठा रहा था, बोर हुआ था। 3 घंटे का काफ़ी अच्छा खासा टाइम मिलता है, तो आप इसी चीज़ ध्यान रखेंगे। नेगेटिव मार्किंग की बात करते हैं तो 2/3 की नेगेटिव मार्किंग होती है। 2/3 का मतलब ये है जितने मार्क्स आपके आए हैं उसके कितने कटेंगे, 2/3 कटेंगे। अभी आपको बताऊंगा किस तरह से कटेंगे। तो चलिए मैं आपको अपनी मार्कशीट दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरी ये मार्कशीट है, जनरल कैटेगरी से बिलोंग करता हूँ। तो पेपर फर्स्ट में मैंने 25 क्वेश्चन करेक्ट करे थे और जिसमें से 21 क्वेश्चन मैंने रॉन्ग करे थे और 4 क्वेश्चन मैंने क्या किए थे, छोड़ दिए थे। तो इसमें मेरे पेपर फर्स्ट में कितने आए थे, 136 नंबर आए थे। अब 75 के साथ जब मैं 2 से मल्टीप्लाई करूँगा कितने हो जाएंगे मेरे, 150 नंबर। अब ये क्या कितने करे थे मैंने, रॉन्ग करे थे 21। 21 का दो थर्ड दो बटे तीन भाग लेंगे तो तीन सत्ते इक्कीस, सात दूनी चौदह, तो 150 में से 14 घटाएंगे कितने हो जाएंगे, 136। तो मेरे पेपर फर्स्ट में कितने आए थे, 136।
तो आप इसको देख सकते हैं, एक सौ छत्तीस इसमें आए थे। इसी तरीके से पेपर सेकंड में मैंने पचहत्तर क्वेश्चन करेक्ट करे थे, बीस क्वेश्चन इनकरेक्ट करे थे और पाँच क्वेश्चन लीव करे थे, यानी छोड़ दिए थे। तो इसमें मेरे नंबर आए थे एक सौ छत्तीस पॉइंट छियासठ पॉइंट सात छियासठ छः सौ सड़सठ। तो टोटल बात करते हैं वेटेज की, वेटेज कुछ नहीं मिला था, जनरल कैटेगरी से थे। मार्क्स दो सौ बहत्तर पॉइंट छः छः सात, तो टोटल मार्क्स आए थे दो सौ बहत्तर पॉइंट छः छः सात। स्टेट रैंक की बात करते हैं तो मेरी स्टेट रैंक बनी थी उनचास सौ बीस। कैटेगरी रैंक बनी नहीं थी क्योंकि जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो अगर आप O B C, S C, S T से बिलोंग करेंगे तो आपको कैटेगरी रैंक अलग से शो होगी। एलिजिबल पर काउंसलिंग, तो काउंसलिंग के लिए मैं एलिजिबल था। और फ्रेंड्स एक बात आपको बता दूं, अगर आपकी दस हज़ार के बीच रैंक, दस हज़ार से नीचे नीचे रैंक आ रही तो आपको आसानी से क्या मिल जाएगा, सरकारी कॉलेज मिल जाएगा। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो मुझे सरकारी कॉलेज मिल रहा था, मैंने एडमिशन नहीं लिया, बस मैं टेस्ट देखना चाह रहा था कि बीएड का टेस्ट किस तरह से होता है। चलिए हम बात करते हैं, अगर आप कितने मार्क्स ले आएंगे तो आपको government college मिल जाएगा। सबसे पहले हम जनरल कैटेगरी की बात करते हैं। अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो अगर आपके दो सौ तीस से दो सौ चालीस के बीच मार्क्स आ रहे हैं तो आपका आपको आसानी से सरकारी कॉलेज मिल जाएगा, आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फ्रेंड्स अभी मैं आपके सामने स्ट्रेटेजी शेयर नहीं कर रहा हूँ, मतलब आपको ये नहीं बता रहा हूँ कि आप किस तरह से पेपर अटैम्प्ट करें, किस तरह की तैयारी करें। उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, उसमें आपको सारा तरीका बताऊंगा कि आप किस तरह से अटैम्प्ट करेंगे कि आपको आसानी से टू फिफ्टी मार्क्स आ जाएंगे। फ्रेंड्स मेरी कोई तैयारी नहीं थी, बस मैं टेस्ट का पैटर्न देखना चाह रहा था, इसलिए मैंने पेपर दिया। तो मेरे देख सकते हैं आप कितने आए थे, मेरे दो सौ बहत्तर पॉइंट कुछ नंबर आए थे। अगर फ्रेंड्स ओबीसी में आप हैं तो दो सौ पंद्रह से दो सौ बीस के बीच अगर आपके मार्क्स आते हैं तो आपको आसानी से सरकारी कॉलेज मिल जाएगा। एससी से आप बिलोंग करते हैं तो एक सौ पचानवे प्लस आप मार्क्स ले आते हैं तो आपको आसानी से government college मिल जाएगा। एसटी की बात करते हैं तो एक सौ नब्बे प्लस ले आएंगे तो आपको आसानी से मिल जाएगा। तो आप सारी कैटेगरी को देख सकते हैं, इतने मार्क्स आप ले आते हैं तो आपको आसानी से government college मिल जाएगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से आप तैयारी करें इसकी, और मैं अपने चैनल पर भी वीडियो बनाता हूं, आप उसको देख सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।